Welcome everyone, welcome to JR'S Mantra, I am Rajnish. आज हम लोग 10 मिनट में 5 क्वेश्चन देखने जा रहे हैं, ठीक है। हम लोग ऐसा क्या करेंगे कि इसी तरह का एक सीरीज चला देंगे, हर 10 मिनट में आपको 5 क्वेश्चन मिलेगा। आप खाते समय, कुछ भी काम करते समय 5 Objective Question को देख लोगे 10 मिनट का समय देकर। इस तरह का हम कोशिश करेंगे कि 20 से 25 लेक्चर आपको एग्जाम के पहले प्रोवाइड कर दे, ठीक है। तो बिना टाइम बर्बाद किए हुए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं 5 ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए ये दो क्वेश्चन है, पहले इन दो क्वेश्चन को कर लेते हैं, बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन आगे हम लोग देखेंगे। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a vertical column has two moment of inertia. एक वर्टिकल कॉलम है जिसका दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, एक है आई एक्स एक्स, एक्स एक्सिस के अबाउट और दूसरा है वाई एक्सिस के about. The column will tends to buckle in the direction of the, चार ऑप्शन दिया हुआ किस डायरेक्शन में वो बकल करेगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। तो ऐसा हम करते हैं कि पहले क्वेश्चन 2 को हम समझा देते हैं, उसके बाद इसको इरेज करके आ, यहाँ पे क्वेश्चन जो नीचे स्पेस बचेगा उस स्पेस में क्वेश्चन 1 को हम समझा देंगे। तो क्वेश्चन 1 को रहते हैं, पहले क्वेश्चन 2 देख लो। A column with maximum equivalent length has, यहाँ पे जो वर्ड यूज किया है इक्विवेलेंट लेंथ, ये बहुत सारा बुक है वो इफेक्टिव लेंथ होता है बाबू, अच्छे से याद रखना। इफेक्टिव लेंथ को इक्विवेलेंट लेंथ के टर्म से बताता है। पूछ रहा है कि कॉलम विथ मैक्सिमम किसका सबसे ज्यादा इफेक्टिव लेंथ होगा, बोथ एंड हिंज होगा। जब दोनों एंड हिंज होता है, दोनों तरफ एंड हिंज होगा, तो अगर इसका लेंथ एल है तो एल इफेक्टिव भी एल के ही बराबर होगा, ठीक है। उसके बाद बी है बोथ एंड फिक्स, जब दोनों एंड फिक्स होगा तो इसका लेंथ जो है अगर एल है तो इसका एल इफेक्टिव है वो क्या हो जाएगा, एल इफेक्टिव है वो एल बाई टू हो जाएगा, एल बाई टू हो जाएगा। तो L, L by two equivalent length या इफेक्टिव लेंथ निकल रहा है। उसके बाद देखते हैं one end fix and other end hinge, जब एक एंड हिंज होगा और दूसरा, देखो रिवीजन भी होते जा रहा है आपका, तो इसका जो इफेक्टिव लेंथ होगा, इसका टोटल लेंथ यहां से यहां तक अगर एल है, एल जो भी लिखे है ना ये क्लियर लेंथ को बताता है या टोटल लेंथ को बताता है। एल इफेक्टिव हो जाएगा सर यहाँ पे एल बाई रूट टू ऐसा हो जाएगा जब एक एंड फिक्स होगा दूसरा हिंज होगा। One end fix other end free, एक एंड फिक्स है दूसरा एंड फ्री है, तो यहाँ पे जो इसका इफेक्टिव लेंथ होता है, अगर इसका टोटल लेंथ या क्लियर लेंथ एल है तो एल इफेक्टिव है वो टू एल के बराबर हो जाता है। किसके बराबर होता है सर, टू एल के बराबर। तो बताओ सबसे ज्यादा इक्विवेलेंट लेंथ या इक्विवेलेंट लेंथ या फिर इफेक्टिव लेंथ सबसे ज्यादा किसका है सर, तो इसका। जब when, when one end is fix and other end is free, तो D is the correct answer, D होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। तो यहां से आपको रिवीजन हो गया है इफेक्टिव लेंथ का, और यहां पे एक क्वेश्चन बन गया है, आ, मतलब एक क्वेश्चन बन चुका है। अब इसको हम इरेज करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को, और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 1 को डिटेल में आपको एक्सप्लेन करके समझाते हैं। कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप सिर्फ चीजों को समझते जाओ।
तो अब आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा था कि एक वर्टिकल कॉलम है जिसके दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, which has two moment of inertia, I X X और I Y Y. Column will tend, uh, tend to, tend to, uh, tend to buckle in the direction of the, किस डायरेक्शन के अबाउट है ये बकल करेगा, in the direction of the. देखो एक वर्टिकल कॉलम है, कॉलम में एक एक्सिस होगा एक्स एक्स एक्सिस होगा और एक एक्सिस होगा बाई, इसको बोल रहे बाई बाई एक्सिस। आप यहाँ पे दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालोगे, एक एक्स एक्सिस के अबाउट I x x और एक बाई एक्सिस के अबाउट I Y Y. ध्यान से समझना, ये आई एक्स एक्स और आई वाई वाई क्या होता है सर, ये प्रॉपर्टी ऑफ ज्योमेट्री होता है या प्रॉपर्टी ऑफ सेक्शनल एरिया होता है। अगर किसी एक्सिस के अबाउट यानी I X X moment of inertia about X axis greater है आई वाई वाई, तो इसका मीनिंग ये निकलता है कि ये जो कॉलम है ये बाई एक्सिस के अबाउट ज्यादा स्ट्रांग है, इसको मोड़ना मुश्किल होगा। अगर आई एक्स एक्स ज्यादा है तो ये क्या बताएगा, स्ट्रांग, ये स्ट्रांग बता रहा है, और ये क्या बता रहा है सर, ये वीक को बता रहा है। तो बाई एक्सिस के अबाउट ये बेंड करेगा because I by by है वो छोटा है, तो जो भी बड़ा होगा, मान लो कि अगर आई बाई बाई बड़ा है आई एक्स एक्स से, तो आई बाई बाई स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आई एक्स एक्स वीक हो जाएगा। तो ये ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी होता है। जैसे एरिया, किसी सेक्शन का एरिया 10 मीटर स्क्वायर है और किसी सेक्शन का एरिया 20 मीटर स्क्वायर है, तो हम क्या बोलेंगे कि ये ज्यादा बड़ा क्षेत्र है, इसमें एरिया ज्यादा है। उसी तरह से अगर, अगर आई बाई बाई ज्यादा बड़ा है तो हम बोलेंगे कि एक्स बाई एक्सिस के अबाउट ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और एक्स एक्सिस के अबाउट वीक है। तो जिस भी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको ज्यादा मिलेगा वो उस एक्सिस के अबाउट बकल नहीं करेगा, कमजोर के अबाउट वो बकल करने जाएगा। ठीक है सर, कभी भी कहीं भी क्वेश्चन में लोड के बारे में बात नहीं किया है, तो हम लोग सिर्फ सेक्शन के प्रॉपर्टी को ऑब्जर्व कर रहे हैं। लोड लगाएँगे तो चीजें बदल जाएगी। हम यहाँ पे कहीं भी लोड की बात नहीं किया। A vertical column has two moment of inertia, I X X I Y Y, the column will tend to buckle in the direction of, तो आई एक्स एक्स और आई वाई वाई पे डिपेंड करेगा। लोड इधर उधर लगाएँगे तो चीजें बदल जाएगी। ठीक है, लोड लगाने पे चीजें बदल जाएगी, बट कहीं भी लोड की बात नहीं किया है। बोल देता कि यहाँ पे लोड लग रहा है तो बताओ किस एक्सिस के अबाउट बकल करेगा, तो बाई एक्सिस पे लोड लगेगा तो एक्स एक्सिस के अबाउट बकल करेगा, बट लोड नहीं लगाया है। तो हम लोग सिर्फ ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी जो आई एक्स एक्स है और आई वाई वाई है उसके, उसके लिए देखेंगे। तो एक्सिस ऑफ लोड, कहीं भी लोड लगाया नहीं है, perpendicular to the axis of load, load नहीं लगाया है। मैक्सिमम मोमेंट ऑफ इनर्शिया के अबाउट बकल नहीं करेगा, मिनिमम मोमेंट ऑफ इनर्शिया के अबाउट बकल करेगा। लोड लगा देता तब हम लोग ए और बी के बारे में सोचते, बट क्वेश्चन में लोड नहीं लगाया है, सिर्फ एक वर्टिकल कॉलम है जिसके दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, आई एक्स एक्स और आई वाई वाई। बाबू अगर क्वेश्चन पलट दे, क्वेश्चन कुछ ऐसा पूछे कि जो लोड लग रहा है वो वाई एक्सिस पे लग रहा है, तो ये किस एक्सिस के अबाउट बेंड होगा, तो एकदम आँख बंद करके मारना एक्स एक्सिस के अबाउट बेंड होगा, ठीक है। अगर बोल दे कि कोई, आ, ये लोड लग रहा है वो एक्स एक्सिस पे लग रहा है, तो आँख बंद करके मार देना कि वाई एक्सिस के अबाउट, आ, रोटेट करेगा। ऑलरेडी हम लोग ये सब पढ़ चुके हैं। तो that is all about this, uh, Objective Question. आप इसको, आ, मतलब ऑब्जर्व कर लो, लिखोगे नहीं, चाहे, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अब हम लोग। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दोनों सब्जेक्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, टॉस और डॉस दोनों में पूछा जा सकता है। कॉन्सेप्ट को आप समझना, ठीक है। सर यही क्वेश्चन आ जाएगा क्या? नहीं बाबू, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो इसके इर्द गिर्द जो भी क्वेश्चन है आपसे बन जाएगा। कॉलम टॉस में भी पढ़ना था, कॉलम थोड़ा बहुत डॉस में भी पढ़ना है, it's okay. तो थोड़ा बहुत हेल्प दोनों के लिए हो जाएगा। देखो कह रहा कि slenderness ratio is the ratio of, याद करना स्लेंडरनेस रेशियो को अगर हम लोग लेमडा से रिप्रेजेंट करते हैं तो इसका फॉर्मूला तो एकदम रटा रटाया है, L effective by R minimum, R minimum यानी रेडियस ऑफ जायरेशन मिनिमम और इफेक्टिव लेंथ, यही तो रेशियो होता है कि L effective by R minimum, radius of gyration और एल इफेक्टिव का रेशियो खोज लेते हैं। एरिया ऑफ कॉलम, एरिया का तो इन्वॉल्वमेंट ही नहीं है, एरिया तो है ही नहीं है। Length of column to the least radius of gyration, देखो यहाँ पे लेंथ ऑफ कॉलम लिखा है, बेटर होता कि इफेक्टिव लेंथ लिख देता और अच्छा होता, क्योंकि effective length by R minimum होता है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। Least radius of gyration to the area of column, ये भी नहीं होगा, ठीक है। Least radius of gyration to length of column, ये भी नहीं होगा, ना तो ए होगा। अगर इसी में effective length of column to least radius of gyration होता तो बेटर होता, लेकिन यही चार में से सबसे ज्यादा सूटेबल यही दिख रहा है, तो we are going to mark this question. इसीलिए हम इस क्वेश्चन को एज it is book से लिखवाए हैं, कुछ चेंज नहीं किए, ताकि आप रियल क्वेश्चन को आप ऑब्जर्व कर सको कि कभी-कभी क्वेश्चन थोड़ा गलत भी करके आपके सेमेस्टर के एग्जाम में देगा, फिर भी आपको करेक्ट आंसर अपने अनुसार चूज कर लेना है। तो पहले तीन क्वेश्चन को हटा दिए, जो मतलब तीन ऑप्शन को हटा दिए, जो एक बचा है जो सूटेबल है उसको कर देंगे, लेकिन जो ओरिजिनल करेक्ट फॉर्मूला है वो L effective by R minimum होता है, ठीक है। तो आप इसको पॉज करके नोट करो, इरेज करके नेक्स्ट क्वेश्चन बता रहे हैं, ठीक है। तो देखो ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है जो आपके 2020 यानी 2020 के सेमेस्टर एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो सेमेस्टर का क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन से आपको हम तीन ऑब्जेक्टिव अलग क्वेश्चन निकाल कर दिखाते हैं। देखो क्या बोल रहा है, the moment of inertia of a circular section about any, uh, diameter D is. अगर कोई एक सर्कुलर सेक्शन होगा, ध्यान से समझना, एक सर्कुलर सेक्शन होगा तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी भी एक्सिस के अबाउट यानी, अ, बाई एक्सिस के अबाउट या एक्स एक्सिस के अबाउट जो होगा वो आई एक्स एक्स होगा, वो होता है pi by sixty four D का पावर फोर, ये होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी भी एक्सिस के अबाउट, ठीक है। इसको निकालने का जो तरीका है वो हम लोग already M O S mechanics of structure fourth semester में देख चुके हैं, तो प्रोसेस यहाँ पे बताने की जरूरत नहीं है, Objective Question है। तो ये हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया। सर इसका सेक्शन मॉडुलस क्या होता है, हम यहाँ पे लिख देते हैं, सारा कुछ लिखते हैं। सेक्शन मॉडुलस, अगर मान लो कि अगला क्वेश्चन होगा वो आपसे पूछ दे कि सर्कुलर सेक्शन का सेक्शन मॉडुलस क्या होगा, तो यहाँ सेंटर से जो बाईमैक्स का वैल्यू है यही बाईमैक्स आएगा सर यहाँ पे, और बाईमैक्स का वैल्यू होगा वो डी बाई टू होगा। कितना होगा, डी बाई टू। तो सेक्शन मॉडुलस होता है आई बाई बाईमैक्स, बाई याद रखना बाई नहीं बाई मैक्स। तो आई का वैल्यू हो जाएगा पाई बाई सिक्सटी फोर डी का power four by D by two, और ये हो जाएगा value pi by thirty two D का पावर थ्री। कितना हो जाएगा sir, pi by thirty two D का पावर थ्री। आ गया समझ में कि अगर सेक्शन मॉडुलस है तो इस तरह से होगा। एक और होता है पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया, क्या बोलते हैं, polar moment of inertia, polar moment, moment of inertia, polar moment of inertia. ये क्या होता है sir, polar moment of inertia? देखो अगर एक सर्कुलर सेक्शन है तो आपको यहां पे दिखेगा वाई एक्सिस, यहां पे आपको दिखेगा एक्स एक्सिस, और एक एक्सिस होगा जिसको हम बोलेंगे जेड एक्सिस, ठीक है। जेड एक्सिस यानी इसके परपेंडिकुलर होगा, बाहर की तरफ होगा, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। तो आई जेड जेड होता है उसी को बोला जाता है पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया। हम लोग पैरेलल एक्सिस थ्योरम और परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम पढ़े हैं, तो यहां से क्या हो जाएगा, आई जेड जेड होगा, वो हमेशा याद रखना कि I X X plus I Y Y होता है, यानी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अबाउट जो भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऐड कर दोगे तो आपको पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा। तो आई जेड जेड होगा वो पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा, और जब आप इसको ऐड करोगे यानी pi by sixty four D का power four plus pi by sixty four D का पावर फोर, तो दो बार में हो जाएगा pi by thirty two D का पावर फोर। कितना हो जाएगा sir, polar moment of inertia pi by thirty two और डी का पावर फोर। तो एक Objective Question यहां से बना, दूसरा Objective Question यहां से बना, तीसरा आपसे पूछ सकता है पोलर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, तो पाई बाई थर्टी टू डी का पावर फोर, ये हर सेक्शन के लिए, हर तरह के सेक्शन के लिए वैलिड है। अब इसके बाद हो सकता है कि पाई बाई सिक्सटी फोर डी का पावर फोर है, इसके जगह आंसर जो है ऑप्शन है वो आर के फॉर्मेट में दिया रहा है, यानी रेडियस के फॉर्मेट में। तो क्या pi by sixty four two R लिख सकते हैं डी के जगह पे, यहां पे हो जाएगा पावर फोर, यानी पाई बाई सिक्सटीन आर का पावर फोर बाई सिक्सटी फोर, दो का पावर चार सोलह, और यहां से जब कैंसिल आउट करोगे तो पाई बाई फोर आर का पावर फोर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ये चीज, पाई बाई फोर आर का पावर फोर हो जाएगा। Moment of inertia about any axis R के टर्म में, और डी के टर्म में करेक्ट आंसर होगा ये होगा पाई बाई डी का पावर फोर बाई सिक्सटी फोर। ठीक है, थोड़ा सा फास्ट बताएं, अगर आपको ठीक लगा हो तो पीछे जाइए फिर से एक बार देख लीजिए, क्योंकि समय हमको बचाना है। चलो अब इरेज करके एक लास्ट क्वेश्चन बना रहे हैं, देखना उसको भी ऑब्जर्व करना।
तो ये फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को हम समझा देते हैं और इसका जो आंसर है आप कमेंट बॉक्स में दोगे, क्योंकि अच्छा ये 2020 का पूछा हुआ Objective Question है Semester के एग्जाम से, एग्जाम में, तो कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर होगा यहाँ पे। आ, देखना, the equivalent length of a column of length L, equivalent length कहने का मतलब क्या बोले थे सर? इफेक्टिव लेंथ। याद करो इफेक्टिव लेंथ हम वर्ड यूज कर रहे थे। जो भी बुक से हम बता रहे हैं, समझा रहे हैं बाबू, बहुत मेहनत करके क्वेश्चन को खोजे हैं और ये बिल्कुल आपके Semester और JEE दोनों के लिए इक्विवेलेंट है, इक्वल है, इक्वल इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखना, the equivalent length of a column of length L having one end fix, जिसका एक एंड होगा वो फिक्स होगा, अदर एंड होगा वो हिंज होगा, एक एंड होगा वो हिंज होगा, दूसरा एंड होगा वो फिक्स होगा, जिसका लेंथ है वो एल है, तो बताओ इसका इक्विवेलेंट लेंथ या इसका इफेक्टिव लेंथ है वो क्या हो जाएगा? एल इफेक्टिव का वैल्यू क्या होगा? आंसर ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। कमेंट बॉक्स में लिखो, अगर आंसर ए है तो बस ए लिखना, अगर आंसर बी है तो सिर्फ बी लिखना, अगर आंसर सी है तो सिर्फ सी लिखना, अगर आंसर डी है तो सिर्फ डी लिखना। पूरा सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, जो भी आपको सही लगे, सूटेबल लगे आंसर लिख दो। अब इसी तरह से आ, हम लोग 10 मिनट में या 12 मिनट में 5 क्वेश्चन का सीरीज है वो एकदम भर देंगे यूट्यूब पे। जितना आपको देखना है का मन करे देख लेना, खाते समय देख लो, एक्टिविटी कुछ कर रहे हो उस समय देख लो, 10 मिनट आपका एकदम यूटिलाइज हो जाएगा। चलो पॉज करके आ, जो करना है कमेंट करो, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.